हाई अब्रोवन वेलकॉम तो फीडियो वेलकॉम तो या ली जो इमेज है इसे अगर हम लोग नॉर्मल हिस्टोग्राइजेशन से ले जाते हैं तो यह ऐसा दिखता है बट इसे ऐसा दिखाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं इसका अंसर मैं इस वीडियो में दूँगा क्लिपिंग लिमेट्स and at the end we will see the coding implementation of all the histogram equalization algorithms and इसके साथ साथ इसके outcodes भी देखेंगे ठीके मैं बता हूँगा कि इमेज को कब कहां और कैसे tune-up करते हैं so यहाँ पर क्या है एक छोटी सी ट्रिक थी मैंने आपको बोला था कि आपको यह चीज आती है हम लोग अगर BGR के जगे HSV color space लेंगे या फिर कोई भी HSL color space लेंगे जिसमें की color की information और light की information अलग-अलग हो तो हमारे पास यह याला distorted output नहीं बलकि real output आएगा एक better approach के साथ ठीक है so this is the break simple सा यह यह वेक था कॉन से कॉन से हम color space और use कर सकते हैं हम लोग YCRC बी यूज कर सकते हैं हम लोग YUV कर सकते हैं हम लोग HSV कर सकते हैं हम लोग HSL कर सकते हैं जिसमें भी color information अलग होगी तो यह देखो यह आली जो इमेज है इसको हमने color information को नहीं बलकि इसकी light को सिरिफ एक light वाले channel को हम लोग ने equalize कर दिया चलो अभी चलते हैं uses of histogram equalization यह आली जो part है यह जो part है अभी हम लोग coding से भी देखेंगे लेकिन ध्यान रखना कि histogram equalization का जो prime use होता है that is about contrast enhancement in an image all right contrast enhancement and feature enhancement जब भी हम लोग face detection करेंगे eyes detection करेंगे and body parts detection करेंगे तो एक image को हम histogram equalization से निकालते हैं so यहाँ पर देखो एक normal सी image थी इसमें यह एक satellite image type है ठीक है इसमें कुछ भी visible नहीं है लेकिन जब हमने histogram equalize कर दिया यह देखो कितनी visibility आ गई all right अब देखते problems क्या आते है histogram equalization में यहाँ पर मेरे पास एक किसी जो अपने moon का crust मान लो moon के crust की एक image है ठीक है like that ऐसी कोई image low contrast image है अगर इस पर मैं histogram equalization लगाता हूं यह histogram है इस पर मैंने equalization लगा दिये तो यह क्या करेगा यह पूरा distribute करेगा यह बात आपको पता है अगर यह बात आपको नहीं पता है तो पिछली आली वीडियो देख ले ना ठीक है यह histogram equalize हो गया बट आप उपर image देखो यह कैसी कितनी बर्बरी सी आ गई ऐसी क्यों आया है ऐसा इसलिए आया है क्योंकि यह जो image है इस image में already जो pixels हैं वह बहुत छोटी limit में confined है अल्राइट अब मैंने जब global histogram equalization करा है तो वो पूरी image के pixels को 0 से लेगा 256 bins तक बाट देगा और उस बाटने में क्या हो रहा है यहाँ पर जो है कुछ pixels जिनको उतना नहीं stretch होना चाहिए वो भी उतना stretch हो जा रहे है और image क्या हो जा रही है बहुत impurities से भर जा रही है तो ऐसे में हम लोग क्या करते हैं हम histogram equalization taking advantage of adaptive histogram equalization यहाँ पर मेरे पास एक low contrast image थी इस image को मैंने क्या करा चोटी-चोटी-चोटी-चोटी tiles में break कर लिया यह नौर्माल histogram equalization है और यह है adaptive histogram equalization अब आप देखो इन दोनों image में और इन दोनों image में कितना अंतर है यहाँ पर क्या है image क्यों impurities थी वो फटी नहीं मतलब वो इतनी एकदम से निखर के नहीं आई आती है adaptive में problem होती है तभी हम क्लाहे पर जाते हैं इसे हम लोग बोलते है आहे adaptive histogram equalization image is divided into small blocks called tiles then each of those blocks are histogram equalized as usual ठीक है समझगे यह तो हुआ adaptive histogram यहाँ पर आप देख लो low contrast image को high contrast में करा using adaptive अब इसमें problem क्या होती है यह यहाँ पर एक image है ठीक है original image है यहाँ पर यह इसका histogram equalization image है अगर आप यह देख लो छोटा सा बीच में एक तस्वीर रखी हुई यह एक मूर्ती रखी हुई है मूर्ती के आँख नाक और मू विजिबल नहीं है लेकिन histogram equalization के हिसाब से तो contrast enhancement होता है इसका मतलब इसके आँख नाक कान मू और ज्यादा विजिबल होने चाहिए थे लेकिन यहाँ पर क्या हो गया यहाँ पर तो और यह गंदे हो गए और अगर इसमें adaptive histogram equalization लगा दूँगा तो यह impurities से भर जाएगा ठीक है noise एक image में noise होती है बात आप जानते हो noise क्या होती है उसे और वो बड़ा देता है adaptive histogram equalization मालो यह चोटी सी टाइल है इस चोटी सी टाइल में कोई pixel बहुत black है और कोई pixel बहुत white है तो यह क्या करेगा उसे stretch करते ह बीच के pixels ठीक है अभी चलते हैं इस problem को tackle करने के लिए जो noise amplification हो रहा है due to adaptive histogram equalization and global histogram equalization इसके और टैकल करने के लिए हम लोग इंट्रिद्यूस करते है contrast limited adaptive histogram equalization बहुत important है limited time में समझाऊंगा ध्यान से समझना ठीक है maths बहुत important है contrast limited adaptive histogram equalization क्या करता है adaptive है adaptive का मतलब छोटे- limit कर देता है मतलब यह उतना ही खीचता image को जितना जरूरी है जादा नहीं खीचेगा कि आपको बेकार लगने लगे image impurities नहीं डालता ध्यान रखना if any histogram bin is above specified contrast limit एक यह मालो यह मेरे पास histogram की बिन सार है ठीक है यह देखो मैंने मालो यह clip limit लगा दी clip limit है किसमे parameter होता है मैंने लगाई कि हाँ यह एक clip limit है ठीक है तो clip limit पर क्या होगा कि जो जितने जैसे मैंने मालो लगा दिया कि 100 clip limit है कि 100 pixels से उपर अगर कुछ भी ऐसा हो रहा है तो contrast उसमें जादा लग रहा है तो आप क्या करो उसे stretch मत करो बलकि उसे उन सारे pixels को कुछ और कर दो तो यह कुछ और म normal stretch करने की जगे क्या करेगा clip limit के उपर से जितने भी pixels है उन्हें उठाएगा और नीचे uniformly उन्हें बाट देगा ठीक है जिसे हम बोलते हैं clipping आपने यह चीज पढ़ाओगा rectifiers में कि उपर के जितने भी जैसे यह confined range छोटी सी range में बहुत सारे pixels आ गए तो क्या करा उपर के clip limit के उपर के pixels उठाए और उन्हें नीचे बाट दिया इससे क्या होता है एक contrast contrast to enhance होता है लेकिन बहुत uniformly enhance होता है हर एक pixels को हर एक pixels के पास मतलब जो number of gray values होती है उनमें जो pixels distribute होते हैं वो बहुत evenly हो जाते हैं ठीक है contrast limited का यह होता है कि if any histogram bin is above specified contrast limit then those pixels are clipped and distributed uniformly to other bins before applying histogram equalization ठीक है यह चोटी सी region में बहुत सारे pixels थे चोटे तो उपर वाले pixels काटे और नीचे uniformly बाट दिये अब इस पे histogram equalization लगा तो तो अभी देखते क्लाहे का मैंने आप से कहा था original image में आखनाक मू इस मूर्ती के enhance होने चाहिए थे normal histogram equalization में इसने और गायप कर दिये क्यों गायप कर दिये क्योंकि यह global है ठीक है adaptive लगाओगे इसमें impurities आ जाएंगी और यह देखो क्लाहे में क्लाहे में क्या इसने करा contrast को limit करके रखा और सच्ची में कितना अच्छा निखा रहा हुआ output दिया है ठीक है now without wasting time आपको तीनों चीज़े आ गए global and साती साथ adaptive साती साथ क्लाहे अब इसको implement करते हैं coding में so coming over to the screen यहाँ पर क्या है मैंने test.png read करा लिए test.png अभी मैं दिखा दूँगा कौन सी image है उसे मैंने grayscale में convert करा है अभी grayscale कर रहे है इसके बाद color करेंगे और उसके बाद क्लाहे करेंगे ठीक है तीनों equalizations मैं सिखाऊंगा अभी इसे क क्या करता हूं मैं एक बार cv2.im show करके आपको दिखा देता हूं या फिर इसी में calculate ही कर देता हूं मैं ठीक है मैं histogram calculate कर देता हूं इसका histogram कैसे calculate करेंगे मैंने आपको बताया था cv2.calc calculus so calculus हमने लगाया image image हमारी image है यह इसमें ध्यान रखना हम लोग टपल के form में सारी सारी values हम लोग टपल के form में देते हैं channels हमें को कौन सा एक ही channel है मारे पास तो हम zero pass कर देंगे mask mask हमें देना है none mask अगर दे दोगे तो उतने pixels consider नहीं होते है histogram equalization में हिस्टोग्राम का size मैंने आपको बताया था histogram का size क्या होता number of bins number of pixel values कितनी है 0 से 255 तक range कर सकती है तो total 256 values and range कितना जा रहा है उनका 0 से 255 तक तो 0 से 255 तक यहाँ पर मेरे लिए calculate histogram जो function है वो एक histogram calculate करके देगा इस image के लिए यहाँ पर यह image क्या है gray scale image है अभी color का भी हम लोग देखेंगे अब इस histogram को दिखाने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर matplotlib यूज कर रहा हूँ इसका show कर देता हूँ दो methods हैं सिर्फ इसमें plt.plot मैं अपना plot करने के लिए data plot करने के लिए इसमें pass कर देता हूँ and then plt.show that's all ठीक है यहाँ पर हमने import कर रहा था पाइ-plot में हमने plot कर दिया सारा data और show कर दिया just मैं इसलिए आपको दिखा रहा हूँ कि कैसा लगता है इसका histogram ठीक है अभी इससे run करके देखते है so अभी इसे हमें run करा यहाँ पर आप देख रहे हो सामने कि मेरी वही image जो हम लोग उसमें use कर रहे थे वाली image आ गई जो satellite image थी low contrast में और साथी में इसका histogram आ गया अब आप देख रहे हो कि 120 से लेकर around यह 210 तक सारी values confined है अब इसे क्या करना है histogram equalize करना है चलो भई अब चलते है histogram equalization की तरफ अब इसे histogram equalization आपको करने के लिए मैंने क्या बताया था यहाँ पे इसका दुबारा से histogram हम लोग वो करेंगे चलो पहले वाला और दुबारा वाला दोनों हम लोग plot कर लेते हैं तो इसके लिए क्या करेंगे यहाँ पर पहले ही इसे plot कर दिया अब उसके बाद क्या करा मैंने image hist is equal to cv2.histogram equalization करने के लिए क्या हम लोग करते हैं यहाँ पर हम लोग लगाएंगे equalize hist equalize hist क्या करेगा उस पर histogram equalization लगा देगा यहाँ पर फिर मैं इसे cv2.imshow से एक बार show कर लोगा ठीक है यहाँ पर यह क्या होगा applied histogram applied histogram में मैंने pass कर दी अपनी image hist so there it comes यहाँ पर हो गया हाँ लेकिन इसके बाद भी मेरे को एक बार plot करना था histogram तो एक बार मैं फटा-फट से इसे plot कर देता हूं आप को अगे plt में plot कर रहा हूं हाँ plt में plot कर रहा हूं यहाँ पर क्या होगा उसमें दूसरी line से बनके आपको दिख जाएगा ठीक है दूसरी line बन जाएगी चलो अभी इससे run करके देखते हैं सो यहां पर देखो ध्यान से देखना यह जो औरेंज वाला आपके पास आ रहा है यह equalize histogram है जो आपके पास blue वाला आ रहा था वो equalize histogram नहीं था अब दोनों images में आप अंतर देखो इसमें कितने contrast enhanced features आ रहे हैं और इसमें देखो क्या है सब कुछ blur blur सा देख रहा है सब कुछ कुछ भी contrast enhancing नहीं है लेकिन इसमें जैसा अगर मैं आपको बताया था प्रॉब्लम में rise हो गई है यह देखो यहां पर क्या है बहुत गिचपिच इसने create कर दी इस गिचपिच को मिटाने के लिए हम लोग अब इसके बाद यहां से निकलते हैं हम लोग यहां पर मेरे यह लिए color histogram color histogram plot करना आपको सिखा देता हूँ color histogram का क्या होगा simple सी बात है b,g,r यह क्या होंगे तीन मेरे पास channels आ जाएंगे channels कैसे आएंगे cv2.split function से यहां पर split split कौन से करनी है मुझे image करनी है यह b,g,r में split कर देगा उसके बाद क्या करना है मैं तीनों को plot कर लूँगा एक एक करके simple सी चीज़ है यह मैं fast fast आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ b कर लिया फिर g plot कर लिया और फिर उसके बाद मैंने r plot कर लिया ठीक है plotting में सारी चीज़े आपको पता है ना calculateist में क्या क्या यूज होता है सारी चीज़ों को plot कर लिया मैंने save कर लिया उसके बाद अब इसे भी एक बार रन करके देख लेते हैं सो यहां पर देखो यह मेरे पास image थी और इसके यह तीनों बी जी आर चैनल में सारे plotting आ गई मेरे पास ठीक है जितने भी जितने भी तीन चैनल्स थे ना तीन अलग-अलग colors में उनकी plots आ गए अब अगर इसे मैंने histogram equalize कर लेना है simple इसे hsv space में convert कर लेना उसका v channel equalize करके फिर बापस में लगा देना या फिर आपको अगर देखना है तो फिर मैं फटा-फट से आपको दिखा देता हूँ image hsv is equal to cv2.cvt color source क्या होगा हमारे पास image and code is cv2.bgr to hsv ठीक है यहां पर मेरे पास hsv आ जाएगा तो hs h,s,v is equal to cv2.split cv2.split के से मैं मुझे करना है image hsv को image hsv अब मुझे सरे value channel पर ही histogram equalization लगाना है तो v is equal to cv2.equalize hist equalize hist कौन सा channel करना है मुझे v वाला channel करना है और उसके बाद दुबारा से इन्हें merge कर दूंगा तो merged hsv is equal to cv2.merge merge function में मैं क्या पास करूंगा अपना h,s,v ठीक है और उसके बाद मुझे क्या करना है इस hsv को दुबारा से bgr में convert कर देना है bgr enhanced is equal to cv2.cvt color source क्या है मेरे पास bgr enhanced sorry merged hsv merge hsv and code is cv2.hsv to bgr hsv to bgr ठीक है यहां पर मेरे पास hsv to bgr आ गया अब इन दोनों को एक बार मैं show कर लोंगा normal image और यहां पर मेरे पास bgr enhanced image और यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा इसे टपल में pass कर देना पड़ेगा यह देखो यहां पर मेरे पास ध्यान से देखना outputs आप observe करना यह मेरे पास normal window है ठीक है मैंने same window में इसे दिखा दिया है आपको मैं 1 minute रूको बस एक second मैं आपको outputs differ करा कर आके दिखा देता हूँ window normal बस that's it मैंने आपसे क्या कहाता है hsv में work कर रहना है यह देखो यह figure के histograms थे normal figure यह था मेरे पास और उसे जब equalize कर दिया हमने through value channel तो देखो कितनी निखर की उसकी आखे देखो उसके आखे कितनी निखर गई उसके lips की पास देखो कितने सारे gradient changes आ गए यह जो hat के कुछ decorations हैं उसमें देखो कितने सारे gradient changes आ गए so this is all about यह histogram equalization in color images now apply करके एक बार देख लेते हैं ठीक है फटा फट से हम लोग apply करके देखते हैं एक बार so यहाँ पर कुछ भी नहीं है apply करने में यहाँ पर क्या है मैंने test.png को read कराया है gray format में read कराया है उसके बाद क्या है यहाँ पर यह जो code है मैंने Geeks4Geeks से लिया है क्योंकि मेरा ही article वहाँ पे लिखा हुआ है वह article मैंने लिखा है क्लाय वाला so class is going to cv2.create.clahe create.clahe मैंने आपको clip limit बता दी कि number of pixels clip limit में क्या देते है number of pixels की अगर इससे जादा number of pixels है तो वह सारे नीचे distribute कर दो यहाँ पर अगर आप 5 देदो 10 देदो equally है ठीक है पास देदो ठीक है यह अपनी असाब से द्याग लेगा क्लाहे का पहले हम लोग एक instance create करते है create क्लाहे से इसमें clip limit हम लोग define कर देते हैं यहाँ पर मेरे पर क्लाहे का instance आ गया उसके बाद क्लाहे.apply से हम लोग क्लाहे को apply कर देते हैं ठीक है यहां पर नॉर्मल हिस्ट आ गया यहां पर सिर्फ he image आ गई और यहां पर यह आ गई हमारे पास ordinary image ठीक है चलो अभी इसे एक बार रन करा के देख लेते हैं यह मेरे पास तीनों images है ध्यान से देखना यहाली जो sorry मेरा weight की function okay मेरा parameter बहुत कंथा I have all this so यहां पर देखो अब तीनों outputs में तुम difference देखो यहां पर first वाला चलो contrast नहीं था मैंने contrast enhance कर दिया using histogram equalization लेकिन इसमें यह देखो पेड़ के पास क्या कर दिया था यह पेड़ों के पास इसने बहुत jumble up कर दिया था काला काला कर दिया था अब adaptive तो लगा उसके संग में contrast limiting भी लगा तो उसने क्या करा यह देखो कितना clear यह region और यह region में observe करो क्लाहे कितना clear कर गया इसे ठीक है जैसे जैसे आप claim limit adjust करते जाओगे वैसे वैसे clarity बढ़ती चली जाएगी so that is all about क्लाहे आहे and histogram equalization gray scale color आपने सारा कुछ कबर कर लिया histogram equalization से कुछ भी doubt है insta down में इसके बाद वाले topics हैं वो सारे ही important topics है we will study about thresholding we will study about contour detection and finally उसके बाद हम लोग computer vision projects बनाना शुरू कर देंगे ठीक है so be subscribe and अगर कोई friend हो तो उसे share करना video all right thank you